नमस्कार आप देख रहें न्यूजनाई भारत और मैं हूँ आपके साथ असोग चौपान देश और दुनिया की तमाम ख़बरों पर आए डालते हैं एक नजर पूरा मामला उत्रप्रदेश के हर्दोई जनपत की तहसील सदर के अंतरगत आने वाली ग्राम सभा जीयों का है जहां सरकारी योजनाई भष्टाचार की भेंट चड़ गई दरसल इस ग्राम सभा में सोचाले आवास मनरेगा के तहित जम कर घोटाला हुआ इतना ही नहीं ग्राम सभा अंतरगत आने वाले किसी भी छोटे बड़े कार को सिर्फ कागजू पर ही दरसाया गया जिसकी सिकायत ग्राम लो ने स्थानी प्रसासन से कही एक बार की लेकिन मामला सिर्फ रफा दफा करने का ही कार किया गया पियम का सपना है कि हर घर पर सोचाले का निर्माण हो व्यक्ति के पास अपना खुद का मकान हो गाउं इस्तर पर ही मन्रेगा के तहत कार होड़ता है जिससे मजदूर बाहर मजदूरी करने के लिए नजाएं लेकिन ग्राम सवाजीयों की इन तस्वीरों में आप देख सकते ह कि सरकारी योजनाओं को किस प्रकार से भ्रिष्टा चार की भेंट चढ़ा दिया है आध्य अधूरे बने सोचाले और सोचाले के अंदर रखे हुए कंडों आप खुद अंदजर लगा सकते हैं कि किस प्रकार से यहां विकास हुआ ग्रामिडों का रोप है कि ग्राम कमिशन खोरी के तहट कागजों पर ही निर्मार करा दिया जाता है आवास सोचाले पर जब हम ग्रामेडों ने प्रधान को कमिशन नहीं दिया तो सब कुछ अधूरा ही रह गया फिलहाल जब इस मुद्धे पर जिलाशतरी विद्कारें से बात की तो उन्हों ने कारवाई का स्वासन तो दिया लेकिन कैमरे के सामने आने से बिल्कुल मना कर दिया कहा रहते हैं लेटरी नम कहा भरो है लेटरी नम कहा जाते हैं लेटरी भाई आहिए हम ऑस तो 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 से तमये ने ज़िया बां से बां शहालु हुआते हैं अच्छा प्रिया कहा रहा तो रेठि ने के की बनी यह हमारी एक बनी एक कोटेदर की बनी एक राम्भगत की बनी जालू हैं जालू यह कही हैं कि मैं आ अपने नंवाली डिकाइदे चलाई जो अध़ है कि उन्हारे कि पूटी सेटीं बाइदे जो फिर दो साल ऐख हे लिए और आपने फिर्टी यह अधार लेशे जागे श्केक शोटगेवर ज्डार। जखवाई कि कौन तासा है हम जियो गराम सभा के रहने वाले हैं हमारा नाम गोपाल जी दिछित है और हम बाड मेंबर तीन के हैं सोधस और हमको समस्या ये है कि हमने जो परदान से गाए कि हमारा नरेगा काड बना के दीजिये तो परदान ने मुझे नरेगा काड तो बना दिये सेक्रेटरी और परदान ने मोहर और साइन करके दे दिया और हम जब रासन लेने गए तो वहाँ पर कोटेदार बोले कि इस पर आपका पंजी करन नहीं हुआ है जो हम परदान के पास गए तो परदान बोले हम ये काड तोमारा नहीं एसू करवा पाएंगे आपको जो भी करना हो सो करो जाके हमारा नाम सतेंद्रियादो दीपू है हमारे गाव का नाम ग्रामजीयो और पुरा भादू है यहां के परदान ने किसी भी प्रारूपों में कोई काम नहीं किया नरेगा के तहद भी चलते कोई काम नहीं हुआ नाली खड़ंजों के तहद कोई काम नहीं हुआ सवचालों में बहुत बड़े तोर पे ब्रहष्टाचार किया गया और यहां पे दोसाला के रूप में भी पैसा निकाला गया काफी लोगों को नर्यगा में बिना काम किये पैसा दिया गया इसके सिकायद इस्तानी प्रशासन से की अपने प्रशासन से कई बार की गए लेकिन इसकी कोई भी इस पर कारवाई भी श्यामा कुमार है जीओ का रहने वाला हूँ समत्यात बहुत है प्रधान हर चीज पैसा आता है वह सब खा जाते है हमारा तो आवास एक कच्ची कोठरी है आतलक किसी ने बनवाया ही नहीं ने लेटीन मिली इसके सिकायद आपने इस्तानी प्रशासन को की